नमस्वार बच्चों आज इस व्लिएयो में मैं आपको बताऊंगा कि क्लास 9 के अंदर जो युनीक टेस्ट है चाहे हो 1 हो 2 हो या 3 हो युनीक टेस्ट के अंदर जो अम युनीक टेस्ट ले रहे हैं वो 40 मार्क्स की है 40 मार्क्स की इसमें कैसे कैसे क्या क्या पुछा जाएगा और आपको किस तरह से लिखना है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा चाहे हो युनीक टेस्ट 1 हो 2 हो या 3 हो जिनों के अंदर हम 40-40 मार्क्स की उनीक टेस्ट ले रहे हैं तो उसको आप कैसे लिखोगे वो में यहां पर आपको बता रहे हैं युनीक टेस्ट 2 अभी हमारा जो सिलेबर्स है युनीक टेस्ट 2 का पेपर आप लिख चुके हो अब युनीक टेस्ट 2 के अंदर तो 40 मार्क्स का पेपर आएगा वो आप कैसे लिखोगे जैसे आपनी टेस्ट 1 में लिखा है वैसे ही है लेकिन फिल भी मैं आपको एक बार बता रहे हैं युनीक टेस्ट 2 के अंदर जो 40 मार्क्स का हिदी का पेपर आएगा उसके अंदर चार खंड होगे कि जिसमें खंड कर खंड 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 गर और खंड गर यह चार खंड है पेपर के अंदर खंड मतल्द समझ लोगती है वेशन नंबर 1 है तु है त्री है खोड और यह चार खंडों में यहां पे दिया गया है जब आपका फाइनल पेपर आएगा एटी मांस का तब भी ये चार खंडी में होंगे सिर्फ इसमें फड़ होगा अभी यूनिक टेस्ट है तो यूनिक टेस्ट के लिए मैं आपको बता रहा हूं सबसे पहले जो खंड कर है इसके अंदर हमेशा आपठीत गध्यांज जो आपठीत है पठीत नहीं है जो कि हमारे CPSC के जो फॉ पुछा रहता तो यहां पर अपठीत गध्यांज जो है वो 9 मार्क्स का आएगा 9 मार्क्स का जो अपठीत गध्यांज है उसके अंदर 2, 2, 2, 2 और 1 ऐसे करके टोटल 5 में शनाएंगे जो पुल मिलाके 9 मार्क्स के ओ जहेंगे जिसमें यह जो एक मार्का है उसके अंदर लगबग जो अपठीत गध्यांज से उसका श्रिष्षक दीए या तो कोई द्याकर गध्यांज एक मार्का आएगा बाकी जो है वो 2, 2 मार्के चार आएगा इसके अंदर मैं आपको एक बाद बता दूँ कि यह जो अफठी गध्यांज से इसके अंदर हर बार जो विद्याकी है कि क्या करते है कि जब शुरूवां करते हैं खरंड़-शु गवाकर लिखने की जब शुरूवार करते कि गदियांश के अंदर कि वो असल में क्या कर रहा है जो यहां पर वो प्रॉशन दिये गय है उनको पहले पढ़के पात में यह जो गद्यांश है यानि पेरेगाप है उसके अंदर उसके ढूमने की पुर्शिट करते है तो हर बार ये संभव नहीं है, वो सकता है एक आर बार कोई question ऐसे line to line मिल जाए लेकिंग 9-10 के जो passage है, paragraph में गद्याज है, उसके अंगर लगपक ये डूनना मुश्किल हो जाता है तो आपको क्या करना है? आपको सबसे पहले जो अपठी गद्याज दिया उवा है, जो आपको paragraph मिला उवा है वो paragraph पहले समय देकर, ध्यान देकर आपको पहले से लेकर आखीर तब ये गद्याज को पढ़ा है जब आप बैद्यांस को पढ़ोगे, घ्यान देखके पढ़ोगे तो आपको भले पुरा नहीं, लेकिन 50% जो है, वो आपको समझ चाएगा, यह जो परइग्राप है, यह जो बैद्यांस है, वो कीश विशएपर है, वो क्या कहना चाहता है, वो आपको पूरा परइग्राप जब आप पढ़ोगे तो समझ में आ रहे हैं। जब यह paragraph आपने पढ़ लिया, उसके बाद जब आप पहला question पढ़ोगे, तो आपको वो दिमाग के अंदर जो है, वो line हो जाएगी, कि मैंने जो पढ़ा था, उसमें इस question का उत्तर है, line to line नहीं है, लेकिन है, तो जब आपके दिमाग में वो आया, तो आप फिर इसका उत्तर लिख होगे, भले वो आपको paragraph में line to line नहीं मिला, लेकिन आपको concept समझ आया थी, paragraph जो है, गद्याँ जो है, वो क्या कहना चाहता है, तो आप इसका उत्तर लिख पाऊगे, यह आपको easy पढ़ेगा, अगर आप इसका उत्ता करते हो, जैसे मैंने आपको पहले कहा, कि आप पहले प्रस्न पढ़ते हो, और बाद में उसे गद्याँ परेग्राफ में ढूंडने की कोशिश करते हो, तो आप सोचो कितना समय आपका विग्रेजा, क्योंकि आप हरेक प्रेशन को पढ़े, यह 5 है, हरेक प्रेशन को आप बाद में फिर से पूरा परेग्राफ टटो लोगे, तुंडोगे, कि इसमें आपका इसका आच्छर, यानि आप कितनी बार परेग्राफ पढ़ रहे हो, आप 5 प्रेशन है, तो 5 बार परेग्राफ पढ़ रहे हो, क्यों, क्योंकि आपको इस सा उतर डूंडना, तो इसमें आपकी समय की बर्बादी होती है, इसमें आपका समय बेच जाता है, इससे अच्छा है कि आप सबसे पहले शांती से गर्द्यान उसको पढ़ लो, समझ लो, वो कौन से विश्यका है, कौन सा टॉपिक उसके अंदर है, वो क्या कहना चाता है, वो आप गर्द्यान उसको आप इस बात को पुरा ज्यान रखोगे यह मुझे रिश्वास है कि आप इसी तरह जैसे मैंने कहा वैसे ही आप पेपर के अंदर लिखोगे तो यह बात हुई यह खंड कर जो नौ मार्ट का है इसके अंदर आप समझ गए दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो प्लस बन ऐसे पांच प्रेस्टन आए लिए और वह नौ मार्ट का यह अपठी गज्यांच है तो जैसे मैंने कहा वैसे आप इसको पूरी इमानदारी से पढ़कर इसका जवाब लिखना है इसके बार जो खंड ख़वर है वह व्याकरण का है तो व्याकरण के अंदर यूनिट्ट्यू में में आपको कम उन्द तो आपके यूनिट्ट्यू के अंदर शब्त वपद चार तोपिक जो है वह आपकी निट्ट्यू में है तो चार तोपिक जो है उसमें से शब्द और पद जो है वो दो माक्स में शूर्टी सम्मिन्नातर शब्त जो है वो दो माक्स में परियामाची एक वाट का और विलोंग एक वाट का ऐसे पूल मिला के छे माक्स का आपका जिसके अंदर शब्द और पद में पुछा जाएगा आपको कि शब्द की से केते हैं, पद की से केते हैं, उदारण सही, समझाईए, तो ऐसे ही उन चारों को, यानि कि शब्द पद, सुर्थी सम्मिनाथ, शब्द, परियावाची शब्द, और विलोंशब्द, ये कुल मिला जाके 6 मार्क का व्याकरण के अंदर आपको फुछा जाएगा, जो आपको ध्यान देके, ये जो व्याकरण के खंड खर के जो 6 मार्क्स हैं, वो जाने नी चाहिए, अब ये योई टेस्ट हैं, इसलिए सिर्फ 6 मार्क्स का ग्रामर है, जब आपकी फाइनल एग्जाम क्या होगा, इसके अंदर इस पार उनिक टेस्ट टू के अंदर टू की बात कराऊं, इसके अंदर शब्द वपर, शूती संबिनार सब शब्द, परियावाची शब्द और पिलोंग शब्द, कुल मिला के 6 मार्क्स का जो है, वो आपका व्याकरण, इसके बात, खंड ग जिसके अंदर पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हुतराई, जिसमें मैं आपको बता दू कि आपके युनिक टेस्ट टू के अंदर, जो चैप्टर है, उसमें सपर्ष में से एक कविता है, वो है एक खुल की चांद, सपर्ष में से जो पाठ है, उसमें दो है, तुम कब जो आती जी और धर्म की आद, और जो संचयन है, उसके अंदर एक पाठ है, वो है स्मिर्ति, यानि पूल मिला के जो तीन पाठ और एक कविता, टोटल चार है, उस संचयन और सपर्ष को मिला के, जो पाठ्यों को पुस्तके प्रश्न उतर है, वो टोटल बंद्रा मार्के है इसके अंदर एक जो है संचयन का वो पाठ मार्क मेर पुछा जयेगा, और अगर यहाँ चेप्टल की संचया ज्याज यादा है, तो यहाँ दो की जगदास में प्लस वन पलस वन हो जाएगा, अगर चेप्टल ज्यादा है, तो तो इस तरह से आपको पंदरा बाग के पार्टिय पुस्तर के प्रश्चन उत्तर पूछे ने अब आप कोगे कि इसमें लिखना कितना है तो आपको हमेशाद किसी भी पेपर के अंदर मार्क्स इतने है उसके अनुसार लिखना है तो यहां पे जो संचेन का प्रश्चन है जो पाँच मार्क में जवाब होना चाहिए अब यह जो दो मार्क है और या तो एक मार्का जो है उसमें मार्क्स के अनुशार उसके शब्द जो है वो कम हो जाएंगे यानि कि 30-35 शब्दों में आप इसका जवाब लिखोगी तो जैसे मार्क्स है जितने मार्क्स का आपको प्रश्न पुछा गया ह है उस मार्क्स के हिसाब से आपको उसको न्याय देना है लिखना है अगर एक मार्का है तो आप डेड़ दो लाई में यानि कि 20-25 शब्दों में उसका जवाब लिखोगी तो यह हुआ खंडगा जो पार्ट्य पुष्टक में से प्रश्न उत्तर पुछे जहेंगे फिर से पुष्टक में से पाँच मार्का पुछा जाएगा और जो सपर्स है उसमें से दस मार्का फुल मिला ये जो फंद्रा मार्क्स है अग्या उसके के प्रश्ण उत्र आपको पूछे गए कि एसके बार आपका इसके लाष्ट मेnent को युशो लेखन है इसके अंगर युशा पाइंत के आपका सम्भाद लेखन और नाराले। तो ये जो 5 प्लश 5 आपको दिखरा आ है यानि पांच मार्ष का नारा लेकम कुल मिला के 10 मार्ष के हैं जो खंड घवम है तो ये मैंने आपको बताया है कि ये जो 5 5 मार्ष का है तो कम से कम आपको 50 सब्टों के आजपार इसको लिखना पड़ेगा तो संभार देखन उसके अंदर आप संभार दिखेंगे चाहे वो 2- Tennessee हो या 3- Tennessee हो जिसके बीठ में संभार हो रहा है, आपको paper में पुछा रहेगा, टौपि दिया जेगा विशेटी दिया जेगा उसके अनुसार आपको संभार देखन दो है 5 marks में गम से कम 50 शब्दों के अंदर लिखना है और ये जो है 5 marks उसमें नारा लेकन है जिसमें आपको slogan writing जो है वो करनी है तो वो भी आपको 35 से 40 हब्टों के अंदर आपको नारा लेखन जो है वो करना है यह हुआ लेखन जो 10 मार्क है यानि आप पुरा प्रॉर्मेट जो है पेपर का और कैसे लिखना है आशा पता हम आप समझ गए होंगे कि 9 मार्क्स का जो है वो अपटीज गत्यांज है छे मार्क्स का जो है ग्रावर है 15 मार्क्स का जो है वो पार्थिंपुस्तत्य प्रिश्न उत्तर है और 10 मार्क में राइटिंग पोर्षन है जो लेखन 5-5 मार्क्स है यानि दो चीजे पुछी जाएगी जो 5-5 मार्क्स की है तो अब ये unit test चाहे वो 1 हो, चाहे 2 हो, चाहे 3 हो unit test जो है, वो 40 marks की है इसलिए हर एक unit test में इसी तरह का format रहेगा और हर एक unit test में आपको इसी तरह लिखना पड़े अब last में, एक और बार, जब आप पेफल लिखते हो तब बहुत सारे विद्याती जो है, वो खितिर कर देते हैं यादि की बहुत नस्दिक नस्दिक लिखतेते हैं तक वो समझ में नहीं आता कि कहा से कौन सा खंड शुरू होता है तो मेरी आपको एक बुजारिश है, सला है कि आप जो है, वो हरे खंड जो है, वो माल लो कि खंड गा है जो पहले पेज में आपने लिखा तो जहां पर भी ये क्वेशन आज से खतम हो है उस पेज को छोड़ो, नए पेज से खंड खा जो है अलग अलग तो आपको छे या साथ पुछें तो प्रश्ण जब लिखते हो प्रश्ण उत्र जब आप लिखते हो तो मानों कि यह पांच मार का जो है आपने लिख दिया तो उसके बार एक आप दो लाएं छोड़ो उसके नीचे पैंसिल से अंगर लाइं करो ताकि पता चले क आपको अलग अलग लिखते हो तो यह पहुत ही अच्छा पेपर दिखेगा बले आपके अच्छा खोड़े खराब हो लेकिन और माक्स जो है वो आपको अच्छे मिलेंगे तो किसी तरह आपको यह जो इनिट टेप्स का पेपर है वो लिखना आप आशा करता हूँ आप सारी जिदी यह समझ लिए होंगे और इसी तरह से आप पेपर लिखोगे धन्यवाद